Hello friends, solve with AK में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए income tax रिलेटेड एक टॉपिक लेके आया हूँ कि 26as कैसे देखते हैं। तो चलिए साइड पे चलते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं income tax department, income tax dot com. तो ये अपना एक साइड ओपन हो जाएगा। जब भी हम ITR भरते हैं तो हमारे को सबसे ज़रूरी होता है 26as check करना और AIS report. तो कहाँ से चेक करेंगे, ये देखिए यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आईडी और पासवर्ड हमें डालना होगा जो आपने पहले क्रिएट किया होगा। तो यहाँ पे देखिए लॉगिन लिखा हुआ है। अब यहाँ पे हम अपना जो हमारा pan number होता है वही लॉगिन आईडी होता है। तो यहाँ पे pan number डालते हैं, कैप्स, कैपिटल में डालेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करना है। अब ये देखिए यहाँ पे एक टिक बॉक्स का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट कर रखा है पासवर्ड डालना होगा यहाँ पे। तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अपना। उसके बाद कंटिन्यू करना होगा यहाँ से। तो जो 26as होता है हमारा, 26as download करने के बाद उससे हमें पता लग जाता है कि उसमें क्या-क्या है, कितना हमारा TDS कटा है, कहाँ से कितनी सैलरी है, या कोई भी हमारे बैंक के द्वारा कितना चार्जेस वगैरह है, उसमें पूरे डिटेल होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 26as कहाँ से डाउनलोड करते हैं। ये देखिए, ये अपना जो income tax का पेज है वो ओपन हो गया। तो अब हम चलेंगे यहाँ पे ई फाइल में income tax return और नीचे यहाँ पे व्यू 26as है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अभी एक दूसरा पेज खुल के आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, एक टिक कर देंगे यहाँ पे, उसके नीचे 26 प्रोसीड करके नीचे आ रहा है 26as, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हम अपना असेसमेंट ईयर जो होता है वो सिलेक्ट करेंगे। आपको कब का देखना है, जब जब जो भी देखना होगा आप वहाँ से कर सकते हैं। नीचे HTML में कर लेंगे प्रोसीड करके। उसके बाद एक्सपोर्ट टू PDF करेंगे, जिससे हमें देखने में आसानी होगी। ये उसके बाद जैसे हम वो करेंगे तो ये कोने पे डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप उसको ओपन करके देख सकते हैं। ये देखिए फाइल ओपन हो रहा है, ये आ रहा है traces के साइड से। इसमें जो भी हमारा डिडक्शन होता है ये इसमें शो हो जाता है कि कितनी सैलरी हमारी आई है, अगर कोई भी TDS कंपनी वाले ने सैलरी पे काटा हुआ है या और भी कोई ट्रांजैक्शन होता है तो इससे हमें आसानी से जानकारी प्राप्त हो जाती है, जिससे हमें ITR income tax return file करने में बहुत आसानी होती है। अब चलते हैं AIS report पे, वहाँ से भी देख लेते हैं कि क्या डिटेल है। अब सबसे नीचे यहाँ पे आ जाएंगे, AI ऐसे प्रोसीड करेंगे। अब ये ऑप्शन देगा डाउनलोड करने का, डाउनलोड AIS report, यहाँ से डाउनलोड करेंगे PDF में। अब ये एक पासवर्ड, पासवर्ड मांगता है, तो पासवर्ड दोस्तों इसका होता है स्मॉल में pan number और date of birth without space डाले हुए या विदाउट कोई भी वर्ड डाले हुए। तो ये यहाँ से ओपन करेंगे।
तो अब मैं इस पर अपना pan number, जो हमारा स्मॉल में pan number <clears throat> password होता है, पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ से देख लेंगे कि इसमें क्या ट्रांजैक्शन होता हो रखा है, जो हमने 26as में तो चेक कर लिया है। अब यहाँ से चेक कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या डिटेल है। तो देखिए ये जो बैंक के द्वारा चार्जेस लगाए गए हैं इंटरेस्ट वो दिख रहा है, और बैंक से इंटरेस्ट जो प्राप्त हुआ है वो दिख रहा है। तो जैसे AIS का फुल फॉर्म हो गया एनुअल इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन सिस्टम। उसके बाद TIS देख लेते हैं next, tax payer information system, वो भी यहाँ से देख लेंगे, जिससे हमें जब भी हम ITR भरेंगे तो हमें उससे पूरी श्योरिटी रहेगी कि कहाँ पे क्या डिडक्ट हुआ है, जिससे हमें कोई गलती नहीं लगेगी। तो जब भी आप ITR file करें तो ये ज़रूर चेक कर लें। इसका भी पासवर्ड सेम वही होगा जो हमने वहाँ पे डाला था, स्मॉल में स्मॉल में अपना PAN number plus date of birth. यहाँ से भी हम देख लेंगे कि हमारा क्या TDS deduct हुआ और क्या हमने हमें सेविंग जो हमारा बैंक अकाउंट है वहाँ से क्या हमें रिसीव्ड हुआ इंटरेस्ट, जो कि हमें ITR भरते टाइम में काम आएगा। वहाँ पे हमें फिल करना होता है कि हमने सेविंग बैंक अकाउंट से कितना इंटरेस्ट लिया है, तो आसानी से फिर आप वहाँ से ITR file कर सकते हैं। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि ITR कहाँ से फाइल करेंगे। तो अब चलते हैं मेन साइट पे, वहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा कि ITR कहाँ से फाइल होगा। ये अपना 26as हो गया, ये हमारा income tax का साइट है। ये देखिए income tax return ITR लिखा हुआ है। हमें जब भी रिटर्न फाइल करना होगा दोस्तों तो हम यहीं से रिटर्न फाइल करेंगे। मैं आपको दूसरे वीडियो में पूरा कंप्लीट एक वीडियो दूंगा कि हम ITR कैसे फाइल करेंगे। यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे ऑनलाइन। फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं तक रखूँगा।